हेलो फ्रेंज मैं अनामीका मेरी कीजिन में आप सरी का स्वागत है आज मैं आलू 65 की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे हम 3-4 एस्टेप में तयार कर लेते हैं इसे आलू को छिल के वायल कर लेना है दू इसे बनाना है और चौधे में ग्रेवी तयार करके फाइनली अपने 65 तयार हो जाता है तो इस रेश्पी को आप ज़रो ट्राइब कीजिए अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक किए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट क एक चमच नमक और नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने आलू को ऐसे पीसे काट लिए हैं आप यहां से रेखिए हमने मेडियम साइज के पीस काट रखे हैं और इसे हम दो से तीन मर्द हो लिए हैं जिससे इसका श्टार्च जो है वो निकल गया है अब हम इसे पानी में डाल देगे उबलने के लिए और इसे हम चार से पांस मिनट तक तेज फ्लेम पे उबालेंगे हमें आलू को 50% ही उबालना है आलू को हमने पांस मिनट उबाल दिया है तेज फ्लेम पे अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे और एक इस टेनर से आलू को ऐसे निकाल ल निकाल लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेस शुरू करेंगे अब हम इसी आलू में डालेंगे एक चमच ब्लाइक पेपर एक चमच रेडशीगी पॉटर हमने आलू वालने में नमक डाला था इसके लिए हम वन फोर्थ चमच नमक डालेंगे और अब हम इसमें चार चमच कॉर्ण फ्लोर डालेंगे और इसे हम अच्छे से ऐसे टॉस कर लेंगे इससे क्या होगा आलू में जो मोस्चर है उसमें अपना कॉर्ण फ्लोर मिर्च अच्छे से लिपड जाएगा अगर आपको जरूरत पढ़े तो एक से दो चमच पानी डाल सकते हैं लेकिन जरूरत के लाइक इसमें मोस्चर रहती है उतने में अपनी कॉर्ण फ्लोर डिपड जाती है तो हमने इसे अच्छे से पोट कर लिया है अब हम 10 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे तो हमने 10 मिनट तक इसे आलू को ठंडा कर लिया है अब हम एक एक आलू को ऐसे सजनी में भर लेंगे और हम गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल बहुत ही बढ़ियां गरम हो चुका है अब हम उसमें इस हरनी वादी आलो को दिले के प्राइब करेंगे और अब हम इसे प्राइब करेंगे तो एक साइट से प्राइब होने के बाद हम उसको फ्राइब लेंगे अब हम इसे चलाते हुए अच्छे से प्राई करेंगे जब तक एक रिश्पी होगा तब तक हम प्राई करेंगे हमने आलो को 50% उभार लिया था 50% हमें प्रेल में प्राई करना है हमने आलो को चलाते हुए ब्राउन होने तक प्राई कर लिया है अब हम इसे एक प्लेट पे टीशू पेपर रखके निकाल लेंगे तो ऐसे हम इसको घरणी से ज़ाड़के और प्लेट में निकाल लेंगे देखिए कितना प्रंची हुआ है आवाज आ रहा है और सेम प्रोशेश से हम दुसरे भी यालू को प्राई कर लेंगे हमने चलाते हुए दुसरे बैच को भी स्टाई कर लिया है इसका भी कलर अच्छा सा हो गया है अब हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे बहुत ही अचानी से बन जाता है और ठाने में तो टेश्टी होता ही है अब हम गैस के फ्लेश को आफ कर लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेश शुडू करेंगे अब हम गैस पे एक फ्राई पर्ण रखे हैं और उसमें हम दो टेवले स्फुन तेल डाले हैं अब हम गैस को आउन कर लेंगे और तेल को अच्छे से गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे बाड़िक कटा हुआ लहसुन तो ये दो चमल्स हमें रखे हैं और इसे हम कुछ शेकन के लिए ऐसे प्राई कर लेंगे हम इसे ब्राउन नहीं होने देना है अब साथ में हम डालेंगे एक बड़ा हुआ प्याज जिसे हमने बाड़िक काट लिया है और प्याज के साथ हम इसे भी आदह मीना तक होनेंगे प्याज के साथ ही हम डालेंगे कुछ कड़ी पता और यहां पे हम दो खोल रेट चिली डालेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चमच नमक आप टेश्ट के अमशार डालेंगे यहां पे हम एक चमच का स्मीदी राल मिर्च डालेंगे आधा चमच गड़म मसाला और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे कुछ सेकंड के लिए हमें मिक्स करना है अहीं तो मिक्स दरने लगता है अब हम इसमें डालेंगे दही तो यहां पे एक छोटा का टोड़ी हम दही डालेंगे अपनी ग्रेवी जो है गाड़ी हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे रेड फोट कलर यह अप्शनल है यह तो मार्केट में बेचने वाले डालते हैं या कलर बढ़ियां आये उसके लिए डाला जाता है आप चाहें तो इसे इसकी भी कर सकते हैं तो हम यहां पे एक पिंस रेड फूट कलर डाल रहे हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए कि इतना सुम्दर कलर आया है अब हम इसमें डालेंगे आलू जिसे हमने फ्राइ किया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और शांत में हम डालेंगे फूरा साथ बाड़ी कटा हुआ धनिया पत्ता गैस के फ्रेम को हम आउप कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप यहां से देखिए अपनी आलू 65 बनकर तयार है इसका कितना प्याड़ा कलर आया है और इसकी खुसकु तो घर में फैल गई है अब हम इसे सर्व करेंगे तो अब हम एक सर्विंग बाउल लेंगे और इसमें सर्व करेंगे आलू 65 बनकर तयार है इसे आप चलो ट्राइ किजिएगा कि खाने में बहुत ही जबरदस्त लगता है तो फ्रेंट्स अगर आज की मेरी आलू 65 की देश्वी आपको पसंद आए तो मेरी सेनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए धन्यवाद